नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, मैं नवीन कुमार अपने चैनल लैंग्वेज ऑफ planets में आपका स्वागत करता हूँ। दोस्तों, जब भी ज्योतिष में चर्चा होती है किन्हीं ग्रहों की युतियों की, तो दो ग्रह ऐसे हैं जिनकी युति को विशेष प्रभावशाली और बहुत फलदायी माना जाता है। ये युति है बुध और शुक्र की युति। ये दोनों ग्रह जन्म कुंडली में जब भी एक साथ होते हैं, इसे लक्ष्मी नारायण योग के नाम से जाना जाता है। बुध और शुक्र बहुत गहरे मित्र हैं, इनकी दोस्ती बहुत ही ज्यादा गहरी कही गई है। ये दोनों योग, दोनों ग्रह जब एक साथ मिलते हैं तो ये एक ऐसे योग का निर्माण करते हैं जिसे लक्ष्मी नारायण योग अर्थात पालनहार विष्णु और सर्वव्यापी, जिसे कहते हैं कि जिनके बिना कोई काम पूरा हो नहीं सकता, लक्ष्मी जी का स्वरूप शुक्र। इंसान ऐसे योग वाले जो लोग होते हैं, ऐसे लोगों का दिमाग विशेष तेज होता है। इनमें कलात्मक गुण बहुत ज्यादा देखने को मिलते हैं। किसी भी बात को बहुत जल्दी से समझकर दूसरों तक उसे पहुँचाने में बुध और शुक्र की युति बहुत अच्छा काम करती है। जातक मल्टी टैलेंटेड होता है। इंसान घर गृहस्थी में भी एक्सपर्ट और बाहर के काम में भी एक्सपर्ट होता है। इंसान में बहुत बढ़िया खिंचाव, एक अट्रैक्शन देखने को मिलता है। लोग इनको देखकर, इनकी बातें सुनकर इनके दीवाने हो जाते हैं। इनके अंदर एक अजीबोगरीब खिंचाव होता है जिससे लोग इनके पास बैठना और इनसे बातें करना पसंद करते हैं। प्यार, संगीत, मौज मस्ती इनके जीवन का एक बहुत ज़रूरी हिस्सा होता है। ये लोग बहुत हंसमुख और दूसरों का जल्दी दिल जीत लेने वाले लोग होते हैं। होटल मैनेजमेंट, संगीत actor, anchor, air air hostess और टीचर, बैंकिंग, इन क्षेत्रों से ये लोग बड़ी संख्या में जुड़ते हुए देखे जाते हैं, क्योंकि इन्हें दोनों अर्थात भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त होता है।
अगर ऐसे जातकों को शुक्र की दशा और बुध की दशा मिल जाए भोगने को तो इनको <clears throat> जीवन में बहुत ज़्यादा ऐसे अवसर मिल जाते हैं कि जिन्हें सुनहरे अवसर कहा जाता है। लाइफ को, ज़िंदगी को बना लेने जा, बना ले जाने वाले अवसर। इन दोनों में से एक भी ग्रह अगर अस्त हो जाता है या सूर्य के बहुत ज़्यादा नज़दीक आ जाता है तो ये योग कई बार भंग भी हो जाता है। तुला लग्न, वृषभ लग्न, मिथुन लग्न, कन्या लग्न, मकर लग्न और कुंभ लग्न में ये दोनों ग्रह अगर केंद्र त्रिकोण में बैठ जाएँ एक साथ तो वो जातक को ना केवल बहुत अच्छे रिज़ल्ट देते हैं, बल्कि जातक को धन, सुख समृद्धि, ऐशो आराम और मान सम्मान इनको निश्चित तौर से देते हुए देखे जाते हैं। बुध बुद्धि है तो शुक्र ज्ञान और ऐश्वर्यशाली है। हर चीज़ को तरीके से दूसरों का दिल जीतकर हासिल करना इनकी खूबी होती है। हंसमुख मजाकिया पढ़ाई में हमेशा आगे रहना, किसी भी चीज़ को जल्दी समझना और खाने पीने और कपड़े पहनने के तरीके इनके विशेष अलग होते हैं। सुख समृद्धि ऐसे लोगों के जीवन में सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है। ये योग किसी लड़की की कुंडली में अगर होता है तो ऐसी लड़कियाँ बड़ी आसानी से किसी का भी दिल जीत लेती हैं और अपनी ससुराल में और अपने गृहस्थ जीवन में अपनी ज़िम्मेदारी को बखूबी निभाना जानती हैं। यदि बारह अलग अलग लग्नों के बारे में बात की जाए तो बारह अलग अलग लग्नों पर इसके क्या प्रभाव होते हैं, आज इसकी चर्चा करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं मेष लग्न में। मेष लग्न में बुध तीसरे और छठे भाव का स्वामी होता है और शुक्र दूसरे और सातवें भाव का स्वामी होता है। ऐसे जातक के कुटुंब में बहुत ज़्यादा मतभेद देखने को मिलते हैं। जातक का शादीशुदा जीवन भी अधिकतर डिस्टर्ब रहता देखा जाता है। जातक की पत्नी देखने में तो सुंदर होती है, मगर शादी के बाद जातक के जीवन में पति या पत्नी को लेकर संघर्ष बना रहता है। यहाँ कर्ज की स्थिति भी देखने को मिल जाती है कई बार। दूसरा लग्न, वृषभ लग्न।
शुक्र यहाँ पर लग्न और छठे भाव का स्वामी होता है। बुध दूसरे और पाँचवें भाव का स्वामी होता है। यह जातक बेहद बुद्धिमान होता है, ज्ञानी होता है। <clears throat> धन को संचित करने वाला, खूबसूरत आँखों वाला और मीठी वाणी और मीठी वाणी के साथ साथ ऐसे लोगों को गाना गाने का या गुनगुनाने का बहुत शौक होता है। या ऐसे लोगों को संगीत या गानों में या इन चीज़ों में बहुत ज़्यादा रुचि होती है। ये लोग बहुत मीठे खाने के शौकीन होते हैं। जातक के कुटुंब में अक्सर वैचारिक मतभेद देखने को मिलते हैं। तीसरा लग्न, मिथुन लग्न। मिथुन लग्न में बुध लग्न का और चौथे भाव का स्वामी होता है, शुक्र पंचम और बारहवें भाव का स्वामी होता है। जब दोनों ग्रह युति में आते हैं तो यह जातक को कामुकता से भरा हुआ, ज्ञानवान, तीव्र बुद्धि वाला और जातक की माता को बहुत सुंदरता प्रदान करते हैं। जातक को अपनी माता से भी कई बार दूर रहना पड़ता है किसी न किसी कारण से। कर्क लग्न, शुक्र चौथे और ग्यारहवें भाव के स्वामी होते हैं, बुध बारहवें और तीसरे भाव के स्वामी होते हैं। जब यह युति में आते हैं तो जातक को घर से दूर और माँ से दूर रहना पड़ सकता है। जातक पर कर्ज की स्थिति रह सकती है। जातक का घर किसी बहुत हरियाली वाली जगह पर हो सकता है। जातक को अपनी माँ से हमेशा लाभ प्राप्त होता है। जातक की माँ बहुत सुंदर और अच्छे विचारों वाली महिला होती है। सिंह लग्न। इस लग्न में शुक्र दशम और तीसरे भाव का स्वामी होता है। बुध दूसरे और ग्यारहवें भाव का स्वामी होता है। ऐसे जातक में अपने कर्म और पराक्रम से लाभ प्राप्त करने का एक विशेष गुण होता है। जातक की वाणी मधुर और आँखें सुंदर होती हैं। जातक गाना गाने का शौकीन हो सकता है। यह युति अगर ये दोनों ग्रह कुंडली में सिंह लग्न में साथ बैठे होते हैं तो ये युति जातक को एक बहुत अच्छा व्यापारिक गुण प्रदान करती है, एक अच्छा सेल्समैन बनाती है। कन्या लग्न। इस लग्न में बुध लग्न के और दशम के स्वामी होते हैं, शुक्र दूसरे और नवम के स्वामी होते हैं। जब दोनों ग्रह युति में आते हैं तो जातक धार्मिक कर्म, धर्म कर्म धार्मिक अनुष्ठानों को करने वाला, मीठी भाषा बोलने वाला, जातक का कुटुंब भी समृद्ध बहुत समृद्ध देखा जाता है। जातक भाग्यवान होता है। लग्जरी, ऐसे जातक को लग्जरी लाइफ जीना बहुत पसंद होता है और जातक के भाग्य में भी लग्जरी लाइफ जीना होता है। तुला लग्न। इस लग्न में बुध बारहवें का और नवम भाव का स्वामी होता है, शुक्र लग्न का और अष्टम का स्वामी होता है। ऐसे जातक में अपने धर्म कर्म के प्रति बहुत ज़्यादा समर्पण देखा जाता है। जातक के लिए विदेश में सेट होने के भी बहुत अच्छे योग बनते हैं। जातक की शादी या तो आउट ऑफ़ स्टेट मतलब अपने राज्य से बाहर होती देखी जाती है, या हो सकता है कि उसकी शादी विदेश से भी हो जाए। जातक में अक्सर कामुकता बहुत ज़्यादा देखी जाती है और जातक खर्चीला भी बहुत होता है। लेकिन बुध और शुक्र की युति यदि होती है जन्म कुंडली के अंदर तो ऐसे जातकों का खर्च उनकी आमदनी के अनुसार बेहतरीन चलता रहता है। वृश्चिक लग्न। इस लग्न कुंडली में शुक्र सप्तम और बारहवें भाव का स्वामी होता है, बुध आठवें का और ग्यारहवें भाव का स्वामी होता है। यहाँ शुक्र आउट ऑफ़ स्टेट और आउट ऑफ़ कंट्री शादी करवा सकता है। जातक का पार्टनर सुंदर होता है, मगर जातक की पत्नी का स्वास्थ्य अक्सर गड़बड़ रहता है। शादी के बाद जातक को विशेष लाभ प्राप्त होते देखे जाते हैं। जातक की पत्नी या जात, या जीवन साथी कुछ रहस्यमयी प्रवृत्ति के हो सकते हैं, संदेहास्पद प्रवृत्ति के हो सकते हैं। धनु लग्न। इस लग्न कुंडली में शुक्र छठे और ग्यारहवें भाव के स्वामी होते हैं, बुध सातवें और दसवें भाव के स्वामी होते हैं। जब इन दोनों ग्रहों की युति है तो जात और युति होती है तो जातक का अपने पार्टनर के साथ वैचारिक मतभेद देखा जाता है। शादी के बाद उसको लाभ अवश्य मिलते हैं, आर्थिक लाभ मिलते देखे जाते हैं, लेकिन जीवन साथी की हेल्थ खराब रहती है और आपस में विचारों का मनमुटाव बना रहता है। मकर लग्न। इस लग्न कुंडली में बुध छठे और नवम भाव का स्वामी होता है।
और शुक्र पाँचवें और दसवें भाव का स्वामी होता है। ऐसे में इन दोनों ग्रहों की जब युति होती है तो जातक अपने पूर्व जन्म का ज्ञानी होता है, या ये कहा जाए किसी न किसी विद्या में पूर्व जन्म से ही ऐसे जातक की निपुणता रहती है, क्योंकि ये नवम का पंचम भाव, नवम और पंचम का यहाँ संबंध बनता है। आ, मकर लग्न में इस युति के कारण जातक अक्सर प्रेम में असफल रहता है। जातक को संतान से कष्ट या सहयोग कम ही मिल पाता है, मगर जातक के ज्ञान और समृद्धि के लिए ये योग बहुत शानदार सिद्ध होता है। जातक अपने कर्म क्षेत्र में बहुत बेहतरीन मेहनत करता देखा जाता है और अपने कर्म को और अपने धर्म को बखूबी समझता है। कुंभ लग्न, इस लग्न कुंडली में शुक्र चौथे और नवम भाव का स्वामी होता है, बुध आठवें और पाँचवें भाव का स्वामी होता है। इन दोनों ग्रहों की युति हो तो जातक की माता की हेल्थ को खराब अक्सर देखा जाता है और जातक के भाग्य को भी बिगड़ते देखा जाता है, जबकि जातक की माता देखने में बहुत सुंदर होती है। जातक की माता यंत्र मंत्र तंत्र में भरोसा करने वाली होती है। जातक का यह भी जातक की, इस जातक की कुंडली में भी ये नवम पंचम का सही संबंध बनता है। तो जातक निश्चित तौर से ज्ञानवान और धार्मिक विचारों वाला होता है। जातक की माता भी काफी धर्म कर्म वाली स्त्री होती है। जातक के परिवार में अधिकतर लोग ज्ञानवान देखे जाते हैं। मीन लग्न, शुक्र तीसरे और आठवें भाव के स्वामी होते हैं, बुध चौथे और सातवें भाव के स्वामी होते हैं। दोनों ग्रह जब युति में होते हैं तो यहाँ माता का स्वास्थ्य अक्सर खराब देखने को मिलता है। माता सुंदर अवश्य होती है, मगर उसे उसे तंत्र मंत्र में बहुत ज्यादा भरोसा हो सकता है। घर ऐसे जातक का बहुत खूबसूरत होता है। जातक के विचार विलक्षण होते हैं और ऐसे जातक की हीलिंग पावर बहुत शानदार होती है।
दोस्तों, ये दोनों ग्रह अगर एक साथ केंद्र त्रिकोण में हों और किसी भी लग्न कुंडली में यदि ये केंद्र त्रिकोण में हों और देवगुरु बृहस्पति की इन दोनों ग्रहों पर दृष्टि पड़ रही हो तो जातक को बहुत अच्छे प्रभाव, बहुत अच्छे परिणाम मिलते देखे जाते हैं। लक्ष्मी नारायण योग फलित होता देखा जाता है। धन, ऐशो आराम और एक मान सम्मान इन लोगों को अवश्य मिलता है यदि ये दोनों ग्रह एक साथ हों और देवगुरु बृहस्पति की इन पर दृष्टि हो। जातक बहुत ऐश्वर्यशाली और समृद्धिशाली होता है। लेकिन इन, इस युति में इस बात का विशेष ध्यान देना चाहिए कि कौन सा ग्रह दोनों में से कहीं कोई ग्रह अस्त तो नहीं है, सूर्य के ज़्यादा करीब तो नहीं है। दोस्तों, यदि आपकी जन्म कुंडली में भी बुध और शुक्र की युति है और आपको इसके उचित प्रभाव नहीं मिल पा रहे हैं तो आपको इसके प्रभाव, इसके शुभ परिणाम प्राप्त करने हेतु प्रयास करने चाहिए। दोस्तों, बुध और शुक्र की युति से जुड़ा ये वीडियो यदि आपको अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ इसे शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।